नमस्कार देखा मोवार्स किचन में आपका स्वागत है सीवईया खाना किसे पसंद नहीं होता है तो चलिए आज हम सीवईयों के साथ दो चीजों को और मिला कर बहुत ही आसान सा और टेस्टी नाश्टा बनाते हैं इसे आप किसी भी चटनी या सोस के साथ खाएंगे तो इस पिल गरम होने पर हम इसमें एक चुटकी हिंग डाल देंगे और एक चोटी चमच जीरा जीरा तड़कने लगा है तो अब हम इसमें एक कप यी सीवईय डाल देंगे यहां पर मैंने सूजी की सीवईय लिए है और गेस की आज धीमी करके इसे भून लेंगे मीडियम ब्लो फ्लेम पर हम इसे लगभग एक से दो मिनिट के लिए ही पुनेंगे इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए बस तो लगभग दो मिनिट हो गए हैं तो अब हम इसमें देल कप पानी बाल जाने इसके साथ ही स्वाद अनुसार नमक मिला लेंगे एक बार और गेस के आज थोड़ी धिमी कर देंगे यानि कि मीडियम फ्लेम करके इसे ढख देंगे लगभग दो मिनिट हो गए हैं इसे उबलते हुए क्या और 2 मिनिट में ही सिवान अच्छे से सौाफ्ट हो गई हैं इस तरीके से कट कर के देखेंगे से देखेंगे अच्छे से कट हो रही है यह तुबस इस यादा हम इसे सौफ्ट नहीं करेंगे गेस कि आ इस विलकुल दीमी कर लेंगे और इस हैं दालेंगे आधा कप दही अगर जादा खट्टा है तो आप एक चोथाई कप दही ले और पौने दो कप आप पानी ले सकते हैं मिला लेंगे एक बार अगर दही बहुत जादा खट्टा होगा तो नाच्टा हमारा खट्टा लगेगा भी ही डिया गज्टा वर दही को भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है तो अब इसमें डाल देंगे एक चांफ से मिला लेंगे गेज के आज हमें बिल्कुल धीर में ही रखनी है चामल को भी हमने सिवईयों में अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं एक डो की तरह बन गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बारिक कटा हुआ प्याज थोड़ी सी शुमला मिर्श बारिक कटी हुई आदी शोटी चमबच के करीब चिली फ्लेक्स एक चोथा शोटी चमबच से भी थोड़ी सी कम काली मिर्श का ओडर और कुछ पत्तिया हम मीठा नीम के डाल देंगे अच्छे से मिला लेते हैं सभी को सभी को एक बार अच्छे से मिला लेने के बार अब हम गेज बंद कर देंगे और इसे धक कर रख देंगे करीब पांच मिनिट के लिए और पांच मिनिट वाल हम इसे गॉल में निकाल लेंगे पांच मिनिट में हलका सा ठंडा भी हो गया है हम इसे टच कर सकते हैं इतना ठंडा हो गया है तो अब हम हलके हलके हातों से इस तरीके से मसलते हुए इसका डो लगा लेंगे तो हमने यह पर इसका डो लगा लिया है अब हम हाथ पर थोड़ा सा तेल लगा और इसमें से एक छोटा सा हिस्सा ले लेंगे और इस तरीके से दोनों हतलों के बीच में लेकर की चिकना करते हुए प्रेस कर देंगे देखिए तो सभी को हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे आप अपनी पसंद से इसे और भी कोई शेव दे सकते हैं तो आप देखिए मैंने इसे इतना पतला रखा है ताकि हमारा नाश्ता बहुती क्रिस्पी बनेगा तो इस तरीके से हमने यहां पर इसकी एक पेज बना करके रेडी कर ली है तो चलिए अब हम इने फ्राइ कर लेते हैं इधर पेन में तेल भी अच्छे से गरम हो चुका है अब हम एक एक करके परे नाश्ता इसमें डाल देंगे तेल में डालने के बाद हम गेस के हांच थोड़े धिमी कर लेंगे यानिकी मेडियम कर लेंगे और मेडियम फ्रैन पर हमने फ्राइ करेंगे और जब इनका कलर एक तरप से हलका सा चेंज होने लगे तब हमने फलट लेंगे मेडियम फ्लेम पर तेल एक बार अच्छा से गरम होने के बाद ही हम इने तेल में डालेंगे आलो से बनावा नाश्टा तो आपने कहीं पर खाया हुआ लेकिन आप एक बार इस तरीके से सीवही और चाहुल से बनावाया नाश्टा ट्राइ कीजिए आपको पसंद आएगा बलकी फुलकी उखोने पर आप कभी इस तरह का नाश्टा बना करके खा सकते हैं यह खाने में बहुत टेस्टी रखता है दोनों तरफ से उलट पुलट करते हैं इनका पर अच्छे से चेंज हो गया है तो बस अब उन ज्यादा देर नहीं करेंगे और इने निकाल लेते हैं अधर के और इसी तरीके से हम सभी को फ्राइब कर लेंगे तो लीजी तैयार है हमारा सीवा यह से बना हुआ है गर्मा-गर्म नाश्टा तो इस गर्मा-गर्म नाश्टे को आप सोस या फ्राइब कि घरी मिर्ची के साथ खाईए अलकी फुलकी बुखोने पर आप इसे कभ अंदर से बिल्कुल भी कच्छा नहीं है तो आप भी इसे तरीके से नाश्टा बनाईए और सभी को खिलाईए यह सभी को बहुत पसंद आएगा आलू सुजी से बनाओ नाश्टा तो आपने कहीं बार खायागा एक बार आप सेवयों को बनाओ नाश्टा ज़रू से ट्राइ कीजिएगा आशा करती हूं कि आपको मेरी आज की रेज़ी पसंद आई होगी यह दिरेज़ी पसंद आती है तो प्लीज आप इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए थैंक्यू